हैदराबाद ने दिल्ली को सरस्त रनों से हराया। नटराजन को मिले चार विकेट। मैकगर्क ने जरा 50 आईपीएल 2024 के 35वें मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स का सामना सनराइजर्स हैदराबाद से हुआ। इस मैच में कई रिकॉर्ड बने और ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा ने एक बार फिर हैदराबाद को तेज शुरुआत दिलाई। हैदराबाद के लिए जहां हेड ने बेहतरीन प्रदर्शन किया, वहीं दिल्ली की ओर से मैकगर्क ने 15 गेंदों पर पचासा जड़ टीम की उम्मीदें कायम रखी थी, लेकिन अंत में हैदराबाद ने दिल्ली पर आसानी से जीत दर्ज की। हैदराबाद ने पहले बल्लेबाजी करते हुए ट्रेविस हेड के 32 गेंदों पर उनासी रन, अभिषेक शर्मा के 12 गेंदों पर 46 रन और शाहबाज अहमद के 29 गेंदों पर नाबाद 29 रनों की पारी की मदद से 20 ओवर में सात विकेट पर दो रन बनाए थे। जवाब में दिल्ली के लिए जैक फ्रेजर मैकगर्क ने तूफानी पारी खेली और 18 गेंदों पर पैंसठ रन बनाए, लेकिन उनके आउट होने के बाद दिल्ली की पारी लड़खड़ा गई और टीम 19.1 ओवर में एक रन बनाकर ऑन लॉट हो गई। दिल्ली की ओर से कप्तान ऋषभ पंत ने 35 गेंदों पर 44 रन बनाए। हैदराबाद के लिए टी नटराजन ने चार ओवर में 19 रन देकर चार विकेट लिए। लक्ष्य का पीछा करते हुए दिल्ली की शुरुआत अच्छी नहीं रही और टीम ने 25 रन के स्कोर पर पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर के विकेट गंवा दिए थे। इसके बाद मैकगर्क ने तूफानी पारी खेल दिल्ली को संभाला और महज 15 गेंदों पर अर्धशतक पूरा किया, जो आईपीएल के मौजूदा सीजन।